Pakistan का Zimbabwe का टूर 21 अप्रैल से तीन मैच की T twenty I series से हरारे में स्टार्ट होगा। इसके बाद इसी वेन्यू के ऊपर Pakistan दो टेस्ट मैचेस भी खेलेगा। T twenty I's में Pakistan का Zimbabwe के अगेंस्ट एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। दोनों टीम्स के दरमियान 14 T20Is हुए हैं, जो कि सब के सब Pakistan जीता है। दुनिया में कोई और ऐसी टीम नहीं है जिसने कि एक स्पेसिफिक टीम के अगेंस्ट इतने मैचेस जीते हों विदाउट एनी डिफीट। इसके बाद न्यूजीलैंड है जिन्होंने बांग्लादेश के अगेंस्ट टेन T20Is जीते हैं विदाउट लूजिंग एनी गेम। Pakistan ने हमेशा से Zimbabwe के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्म किया। अभी रिसेंटली रावलपिंडी में Pakistan ने एक सीरीज थ्री नील जीती थी और उससे पहले 2018 में जब Pakistan Zimbabwe गया था तो वहां पे ट्राई सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को फाइनल में शिकस्त दी थी। इस सीरीज में अगर हम इंडिविजुअल milestones की बात करें तो एक बार फिर से नजरें Pakistan के कैप्टन Babar Azam के ऊपर होंगी, जिनके के T20Is में 1940 रन हैं इन जस्ट 49 इनिंग्स। अगर वो नेक्स्ट छह इनिंग्स में भी 60 रन कर लेते हैं, he will become the fastest to 2000 runs in T20Is। अभी ये जो रिकॉर्ड है वो इंडिया के कैप्टन Virat Kohli के पास है, जिन्होंने 2000 रन्स 56 इनिंग्स में किए थे। इसी तरह Haris Rauf की 93 विकेट्स हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में, इसमें ऑब्वियसली डोमेस्टिक क्रिकेट भी इन्वॉल्व है। आ, सिर्फ 66 मैचेस खेले हैं वो भी, और अगर वो आने वाले मैचेस के अंदर सात मजीद आउट करते हैं तो वो भी उस लिस्ट में आ जाएंगे जिसमें कि Pakistan के वो बॉलर्स हैं जिन्होंने कम से कम मैचेस में टी ट्वेंटी क्रिकेट में 100 आउट किए। Fakhar Zaman की अगर हम बात करें तो जब Pakistan ने 2018 में Zimbabwe का टूर किया था तो उन्होंने ओडीआई सीरीज में एक डबल सेंचुरी की थी और जो T20I series थी उसमें भी उनकी एवरेज 55 थी और स्ट्राइक रेट 150 प्लस था। ट्राई सीरीज के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट Fakhar Zaman ने एक 91 रन की इनिंग्स खेली थी और Pakistan को वो सीरीज जितवाई थी। होपफुली आपको ये स्टैट्स पसंद आए होंगे। हम आपसे दोबारा मिलेंगे कुछ मजीद इंटरेस्टिंग स्टैट्स, फैक्ट्स और नंबर्स के साथ।